भगवान श्री प्रणाम। पिछले बार जब मैं कैंप में आया था तो पूछा था कि जो मेरा काम है उससे समय बचा के मैं स्वाध्याय करना या आपके वीडियो सुनना, तो आपने कहा था कि नहीं, जहाँ से रोजी कमा रहे हो तो उसके साथ न्याय करो। तो वो करा। जो जीवन के ढर्रे बने इधर बीस सालों में, तो समय नौकरी को ही जाता था या घर में जाता था। अब स्वाध्याय के लिए समय निकालने के लिए समय तो लेना है, तो समय पत्नी को लगता है कि उनका जा रहा है, तो एक द्वंद्व है। तो इसके लिए क्या करना होगा?
देखिए, पत्नी आपत्ति कर रही हैं आपके स्वाध्याय में। स्वाध्याय माने किताबें पढ़ना चाहते हैं या किसी और तरीके से कुछ और प्रकाशित सामग्री का सेवन करना चाहते हैं। वीडियो भी हो सकता है, वो भी स्वाध्याय में ही आता है। तो पत्नी अगर उस पर आपत्ति कर रही है क्योंकि उन चीज़ों में समय लगता है, पत्नी को लगता है उनका समय जा रहा है, तो उस आपत्ति की चर्चा के पीछे आपकी हमारी ये मान्यता है कि प्रेम है, है ना? जहाँ प्रेम ना हो वहाँ कोई आपत्ति करता रहे, हम ख्याल ही नहीं करते, क्या फ़र्क पड़ता है? तो हम ये मान रहे हैं कि प्रेमवश आपत्ति कर रही हैं, उनको आपका समय चाहिए, आपका समय किताबों में जा रहा है तो उनको बुरा लग रहा है। तो बात फिर प्रेम पर आ गई ना, हम्म, कि क्या किताबें प्रेम के खिलाफ जा रही हैं? क्या किताबें प्रेम के खिलाफ जा रही हैं? अब इसमें तीन चीज़ें हैं, एक आपको क्या लग रहा है, एक पत्नी को क्या लग रहा है, और एक सच्चाई क्या है। आप किताबों की तरफ जा रहे हैं तो बात क्या है, पत्नी को किताबों से अड़चन हो रही है तो बात क्या है, और फिर सच्चाई क्या है। इन सब में प्रेम कहाँ है? किताबें क्या कर रही हैं? किताबें ये कर रही हैं कि एक जो पहले से चला रहा रिश्ता है उसको सफाई दे रही है ना। हम्म?
प्रेम तो सफ़ाई पसंद होता है। प्रेम अगर है तो वो तो चाहेगा कि सफ़ाई और हो, हम में भी हो, सामने है उसमें भी हो। तो प्रेम को तो कभी किताबों से आपत्ति हो नहीं सकती। माने प्रेम नहीं है, प्रेम की जगह कुछ और है। प्रेम जैसा हो सकता है दिखे, कुछ और ही है। तो क्या करें? फिर तो यही करें कि जो है उसको प्रेम में परिवर्तित करें। हम्म? प्रेम में परिवर्तित करने के लिए फिर संयम चाहिए, हौसला भी चाहिए, सहानुभूति चाहिए, क्योंकि वो जो उधर वाला पक्ष है पत्नी का, वो तो यही समझ रहा है कि उसको प्रेम है और आप उसके प्रेम का अनादर करके किताबों की ओर जा रहे हैं। तो बात स्पष्ट करनी पड़ेगी ना ज़रा। पहले तो खुद को स्पष्ट हो और फिर दूसरा पक्ष है उसको भी स्पष्ट करनी पड़ेगी। जब तक आप स्पष्टता नहीं लाएँगे तब तक पत्नी के पास एक नैतिक अधिकार बना ही रहेगा ये मानने का कि आपने अन्याय किया उनके साथ। कोई भी व्यक्ति जो कुछ सोच रहा है, जिस बात पर अड़ा हुआ है, उसको ठीक समझता है, इसीलिए तो उस पर अड़ा हुआ है ना। तो ये प्रकट करना पड़ेगा कि आप जो मान रहे हो, जो सोच रहे हो, वो ठीक है नहीं, और ठीक नहीं है वो, इसमें पूरी तरह आपका दोष भी नहीं देना चाहता मैं, क्योंकि आप एक बहुत बड़े माया जाल का शिकार भर हो, जैसे सब शिकार होते हैं। कैसे? जिन जगहों से आपने प्रेम की परिभाषा ली है श्रीमती जी, उन्हीं जगहों से पूरी दुनिया ले रही है। और प्रेम की आपने जहाँ से परिभाषा ली है उसमें कहीं भी ये शामिल नहीं है कि आपका प्रेमी अगर किताब पढ़े तो ये चीज़ प्रेम की है। कौन सी फिल्म में ऐसा होता है बताओ भाई, कि दो जनों को आपस में प्रेम है और वो एक ही कमरे में सही लेकिन थोड़ी दूरी बना करके अपनी अपनी किताब पढ़ रहे हो, ऐसा कहीं देखा?
तो करें क्या? हमें जो प्रेम की छवि दी गई है, वो पूरी छवि ऐसी है कि प्रेम का मतलब ही यही होता है कि आप अगर किताब पढ़ भी रहे थे और जाने मन ने कमरे में प्रवेश किया तो उसकी खुशबू नथनों में पड़ते ही आप किताब फेंक के उसकी ओर भागेंगे। हम्म? और जो आँखें किताबें पढ़ रही थीं, वो किताबें सीधे जाकर के उसके चेहरे पे टिपक जाएँगी। अब ये तो हमारी उम्मीदें होती हैं ना अपने प्रेमियों से। बड़ा बुरा लगता है। मुझसे बढ़कर किताब हो गई क्या? हम्म? तो उनका दोष है भी, नहीं भी है, इसलिए मैंने कहा सहानुभूति। याद रखना है कि आप ही थे जिन्होंने चयन किया था। हम्म? एक और तो ये भी सही है कि हम अतीत को ढोते नहीं रह सकते। दूसरी ओर हमें ये भी याद रखना है कि कुछ ही साल पहले हम और वो जिनसे रिश्ता है, हम और वो एक ही तल पे हुआ करते थे। तभी तो हमने उनका चयन किया था ना। कुछ वजह रही होगी तभी वो हमें अच्छे लगे थे। अब आज हम उनसे आगे निकल गए हैं और मैं मानता हूँ चेतना के तल पर आप आगे निकल आए हैं। आज हम उनसे आगे निकल आए हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आगे बढ़ पाने की उनमें काबिलियत नहीं। तो थोड़ा सहारा देना तो अच्छा है कि नहीं? हम्म क्या पता जो आपके साथ ये घटना घटी है, उनके साथ भी घटी जाए। तो सहारा देते रहिए, समझाते रहिए, अपना दायित्व तो निभाइए ही ना। उसके बाद वो समझने से इनकार करें, अहंकार के साथ कोई ज़ोर ज़बरदस्ती तो की नहीं जा सकती। आप सारी बात प्रेम पूर्वक किसी के सामने रख सकते हैं, उसके बाद उसको ग्रहण करना है कि नहीं वो जाने, लेकिन बात आप रखिए ज़रूर। और सदा याद रखिएगा कि एक बहुत बड़ा फैलाव है अज्ञान का, जिसके भीतर सब अंधे होकर के लड़खड़ाते घूम रहे हैं। पूरा संसार ही जैसे उस अंधेरे के भीतर है। तो किसी का निजी अंधेरा नहीं है ये, ये एक सार्वजनिक अंधेरा है। समझ रही बात? जो आपकी पत्नी को लग रहा है वो आपकी पत्नी के निजी विचार नहीं है। जो आप पर वो आक्षेप कर रही हैं वो आक्षेप सिर्फ आपके घर में नहीं लगाए जा रहे।
जो उनको दुख लग रहा होगा, वो अकेली स्त्री नहीं है जिन्हें दुख लग रहा हो। तो कोई बड़ा ज़बरदस्त स्रोत है जहाँ से कोई बेहोशी फैलाने वाला धुआँ छोड़ा जा रहा है और वो धुआँ पूरी दुनिया पर धुंध की तरह छाया हुआ है। जब कोहरा छाता है तो सिर्फ़ एक आदमी को ही नहीं दिखाई देता क्या? कोहरा छाता है तो क्या होता है? किसी को कुछ नहीं दिखाई देता। किसी का निजी कोहरा है तो एक कोहरा छाया हुआ है जिसमें आपकी श्रीमती जी भी इधर उधर बस लड़खड़ाती घूम रही हैं और और सब दुनिया वाले भी। आप अपेक्षतया बचे हुए हैं, सौभाग्य की बात है। वो जो कह रही है वो तो एक तरह से सामान्य बात है ना, क्योंकि यही चीज़ सामान्य है। हम्म? तो न तो नीचा समझिए, न बहुत दुख मनाइए। वो जो कह रही हैं वही चल रहा है दुनिया में। वो जिस चीज़ को प्रेम समझ रही हैं उसी चीज़ को घर घर में प्रेम माना जा रहा है। जवान वयस्क लोगों को छोड़ो, आठ आठ साल के लड़के लड़कियों की भी प्रेम की वही परिभाषा है। हम्म? क्या करें? इससे आपको बस प्रेरणा मिलती रहनी चाहिए उस बड़ी ताकत के खिलाफ लड़ने की, जिस जो हम में से हर किसी के घर में घुसकर हमें मार रही है। ज़मीन की भाषा में हमें जब किसी की बेइज्जती करनी होती है तो उससे कहते हैं ना, तेरे घर में घुस के मारूँगा। न जाने कौन है वो जो हम में से हर एक के घर में घुसकर हमको मार रहा है। वो बाहर नहीं मारता, वो घर में घुसता है। वो हमारे शयन कक्ष में घुसा हुआ है, बेडरूम पर कब्जा है उसका। इसका विरोध करना तो बनता है ना। हम्म? तो आपकी पत्नी उसका बस एक शिकार है, उसके कुल कितने शिकार हैं? उसके अरबों शिकार हैं। ठीक है? तो आपको अगर दुख है, कष्ट है, तो इसकी वजह श्रीमती जी को नहीं मानना है, इसकी वजह किसको मानना है?
वो उसको जिसने कोहरा फैला रखा है। हम्म? जितना कष्ट आप घर में झेलें, उतना ज़्यादा आप संकल्पबद्ध हो जाइए कि जो पूरी दुनिया पर छाया हुआ कोहरा है, इससे तो लड़ना है। जितनी तकलीफ़ ये मुझे मेरे घर में दे रहा है, उतनी तकलीफ़ ये हर एक को दे रहा है, घर में घुस के दे रहा है। इसको छोड़ूँगा नहीं। अपने व्यक्तिगत दुख को एक सार्वजनिक युद्ध बना दीजिए, क्योंकि कोई भी दुख कहाँ से व्यक्तिगत हो गया? दो लोग लड़ रहे हैं, ये कोई उनका व्यक्तिगत मसला थोड़ा ही है। उनको संस्कारित किया गया है किसी बेहुदा दो कौड़ी के मसले को इतना महत्व देने के लिए कि वो लड़ पड़े। दुनिया का जितना व्यक्तिगत नर्क है, वो जिस जगह से आ रहा है, जिस स्रोत से आ रहा है, उसको टक्कर देनी है। क्योंकि स्रोत को टक्कर नहीं दे रहे, छोटी मोटी लड़ाइयाँ लड़ रहे हैं, वो वही बात हो गई ना कि विश्ववृक्ष है, उसके पत्ते नोच रहे हैं और विस्तार उसका अथाह है, हमें उसकी जड़ों पे जाना है। आपकी पत्नी उसका क्या है? बस एक पत्ता भर है। और पत्नी आविष्ट हैं, पजेस्ड हैं, पजेस्ड है। तो पहाड़ों पर ये सब खूब चलता है कि लोग कहते हैं किसी पे भूत आ गया है, किसी परी आ गई है, किसी पे कुछ आ गई है, कहते हैं ना, होता सब दंतफंद ही है वो ज़्यादातर। पर कोई ऐसे कर रहा हो कि मेरे ऊपर फलानी चीज़ चढ़ी हुई है और बेहुदा हरकतें कर रहा हो उस आवेग में, तो आप क्या करेंगे? उसे इतना मारेंगे कि उसका मुंह हाथ टूट जाए? ये सब करेंगे क्या? इस वक्त वो क्या है? पजेस्ड है। हम सब भी क्या हैं? जो पजेस्ड होता है उसके सर पे जो भूत चढ़ा हो वो उतारना होता है। ये मत करिएगा कि भूत को मारने के चक्कर में व्यक्ति को ही मार दिया।
बहुत हद तक दोष व्यक्ति का नहीं है, उस भूत का है जो चढ़ा है। और इन सब भूतों का मालिक कोई है, उससे भिड़ना है। उसको भगवान नहीं कहते। ये मत कह दीजिएगा सबका मालिक एक तो भूतों का भी मालिक। वही कर रहे हैं। आपको क्या लगता है, कोई व्यक्तिगत काम कर रहा हूँ? यहाँ जो काम चल रहा है वो सबके घरों की सफ़ाई का ही तो काम चल रहा है। तो ये काम जितना मेरा व्यक्तिगत है, जितना निजी है मेरा, उतना ही सार्वजनिक भी है। कोहरा जब छटता है तो किसके लिए छटता है? सबके लिए छटता है। हुँ? जितना ज़्यादा आप स्थिति को एक व्यापक तौर पर देखेंगे, मैक्रो व्यू, उतना ज़्यादा जो व्यक्तिगत रंज है वो कम होगा। आपको समझ में आएगा कि अरे ये कोई मेरी पत्नी थोड़े ही बोल रही है, ये तो फलानी फ़िल्म की फलानी अभिनेत्री बोल रही है। आप मुस्कुरा उठेंगे, कहेंगे ये जो अभी अभी इसने बोला ये सुना सुना सा डायलॉग है। अब आप कैसे उनको दोष दे सकते हैं, क्योंकि वो तो बोल ही नहीं रही हैं। वो कहाँ है? वो बेहोश पड़ी हैं, उनको सुला दिया गया है और उनकी चेतना पर किसी ने कब्जा कर लिया है। जैसे चोर घुसे किसी घर में और वहाँ रहने वाले सब लोगों को बेहोश कर दें और घर पे कब्जा कर लें, वैसे ही हम हैं, हम हैं ही नहीं, हमें बेहोश कर दिया गया है। और हमारी इस पूरी व्यवस्था पर, हमारे शरीर पर, मन पर किसी और ने कब्जा कर लिया है, पोजीशन ले लिया है। समझ में आ रही है बात? चोर घर में घुसे, घर के सब लोगों को क्लोरोफॉर्म सुंघा दें, हम्म, और फिर घर में वो कोई अपराध करे, मान लीजिए कुछ भी करें, तो सजा किसको मिले, जिनका घर है या जिन्होंने घर पे कब्जा किया? हाँ, तो जिसका घर है उसको सजा मत देने लग जाइएगा, उसके खिलाफ बुरा मत मानने लग जाइएगा, वो तो सोया ही पड़ा है ना।
अपराध उसका भी है, अपराध उसका है लापरवाही। तुम क्यों ऐसे लापरवाह थे कि तुमने द्वार दरवाजों की कुछ खबर नहीं रखी, पहरेदारी नहीं करी? तो अपराध तो है, पर उसको तो अपराध की सज़ा मिल ही रही है। अपराध की सज़ा क्या है? बेहोश जो पड़े हो तो उसको तो मिल गई सज़ा। सज़ा किसको मिलनी बाकी है अभी? ये जिसने अभी कब्जा कर लिया है, उससे लड़ना है, वही कर रहे हैं। उन्होंने एक घर पे नहीं, पूरे मोहल्ले पे किया है। उस मोहल्ले का नाम संसार। हम सब पजेस्ड हैं, हम बेहोशी नहीं हैं, एक अर्थ में हम अजन्मे हैं। बेहोश आदमी का तो फिर भी यह है कि पानी के छींटे मारो खड़ा होगा, जो अजन्मा है उसका क्या करें? बेहोश आदमी के साथ तो फिर भी ऐसा लगता है जैसे थोड़ी देर पहले होश में था, अभी बेहोश हो गया है। जो अजन्मा है उसका तो जन्म हुआ ही नहीं, वो थोड़ी देर पहले भी अजन्मा था, उससे पहले भी अजन्मा था। बेहोशी तो फिर भी हल्की बात है। अगर आपका जन्म ही स्थगित हो गया हो तो तो ये हमारी हालत है सबकी। कोई बहुत भयानक ताकत है जो चाहती ही नहीं कि हम जो वास्तव में हैं वो जन्म ले। उसने हमारे जन्म का ही रास्ता रोक लिया है। तो हम चल रहे हैं, फिर रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, लगता है कि जैसे हम चैतन्य हैं, लगता है जैसे हमारी कोई निजी सत्ता है। आपका नाम लेके कोई पुकारता है, आप जवाब देते हैं। मैं कहूँ हितेंद्र जी आप क्या बोलते हैं? हाँ। तो हमें ऐसे धोखा हो जाता है कि आप हैं, आप हैं नहीं, आप सो रहे हैं। और आपके भीतर से बोल कौन रहा है? वो जिसने उस फिल्म की पटकथा लिखी थी, वो बोल रहा है आपके भीतर से, आप तो कहीं सोए पड़े हैं। सबका यही हाल है। अब बड़ी बेहूदी फिल्म है, मस्त मजेदार होती तो फिर भी उसे झेल लेते, इतनी घटिया थर्ड क्लास पिक्चर वो चल रही है घर घर में। सुनो जी, कौन ऐसी पिक्चर देखना जाता है जिसका डायलॉग शुरू यहां से होता हो? कहां से? सुनो जी, जे किताब तो मन्ने सौत लागे है। अरे बंद करो।
कौन है स्क्रिप्ट राइटर? सामने लाओ। हम्म? ठीक है? जितनी बार अब घर में रगड़म रगड़ाई हो, उतनी बार जो बिगर पिक्चर है वो याद करिएगा। पूरा परिदृश्य याद रहेगा तो व्यक्तिगत दुख कम रहेगा और सार्वजनिक संकल्प ज़्यादा।